तो आइए बच्चों देखते हैं इस लेसन के जो मुख्य क्वेश्चन आंसर हैं, उनको आपको बताते हुए और उनका आंसर भी समझाते हुए चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, इनमें से ये देखिए क्वेश्चन दिया गया है और इसके ये ऑप्शन भी नीचे दिए गए, आपको राइट आंसर लिखना है। क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास का सही कारण नहीं है? तो इसका आंसर है थर्ड, पशुचारण और ईंधन लकड़ी एकत्रित करना। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा संरक्षण तरीका समुदायों की सीधी भागीदारी नहीं करता? इसका आंसर है ऑप्शन फोर्थ, वन्य पशु विहार का परिसीमन। आगे ये जो क्वेश्चन दिए गए हैं बच्चों, इनमें आपको मेल करना है, मैच करना है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्राणियों और पौधों को उनके अस्तित्व के वर्ग से मेल करें। ये इस साइड में देखिए, ये जानवर और पौधों को ग्रुप दिया गया है, इनका वर्तमान में क्या अस्तित्व है, इनको अलग-अलग करके इनके सामने आपको लिखना है। तो ये इनके आंसर देखिए दिए गए हैं बच्चों। काला हिरन कैसा है, इसका अस्तित्व संकटग्रस्त है। एशियाई हाथी कैसा अस्तित्व है, यह है सुभेद्य। तीसरा, अंडमान जंगली सुअर, यह स्थानिक है। हिमालयन भूरा भालू दुर्लभ प्रजाति। गुलाबी सिर वाला वाली बतख कैसी है, लुप्त प्राय प्रजाति की है। उसके बाद है निम्नलिखित का मेल करें। ये तीन प्रकार के वन दिए गए हैं बच्चों, आरक्षित और रक्षित, अवर्गीकृत। और इस तरफ ये तीन इनके बारे में दिया गया है सेंटेंस। तो आपको आरक्षित इनमें से कौन सा है, संरक्षित, रक्षित और अवर्गीकृत, तीनों को मैच करके राइट आंसर आपको लिखना है। तो इनका आंसर है, आरक्षित वन किसे कहते हैं? वन और वन्य जीव संसाधन संरक्षण की दृष्टि से सर्वाधिक मूल्यवान वन। रक्षित वन, ये मैंने पहले वीडियो में आपको बता भी रखा है पूरा डिटेल में। तो आंसर रक्षित वन का क्या है? वन भूमि जो अधिक क्षरण से बचाई जाती है। अवर्गीकृत भूमि क्या है? सरकार व्यक्तियों के निजी और समुदाय के अधीन अन्य वन और बंजर भूमि। उसके बाद है लघु क्वेश्चन में, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 30 शब्दों में दीजिए। पहला क्वेश्चन है, जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? ठीक है, तो इसको विस्तार में थोड़ा सा देखते हैं। जैव विविधता क्या है?
जैव विविधता वन्य जीवन और कृषि फसलों में विविधता का प्रतीक है। यह मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह मानव की विभिन्न आवश्यकता की पूर्ति करती है। ठीक है, अर्थात जैव विविधता से क्या तात्पर्य बच्चों? वन्य जीवन और कृषि फसलों में जो विविधता है, जो विभिन्नता है, वो उसका प्रतीक है और यह मानव जीवन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसके द्वारा मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि बताइए, विस्तार पूर्वक बताएं कि मानव क्रियाएं किस प्रकार प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के कारण है। मनुष्य की क्रियाएं, देखिए बढ़ती जनसंख्या जो है किस प्रकार से वनस्पति और प्राणी के ह्रास के कारण है। तो इसको हम थोड़ा सा विस्तार में कई पॉइंट हैं दिए गए हैं। मानवीय क्रियाएं निम्न प्रकार से प्राकृतिक वनस्पति जाति और प्राणी जाति के ह्रास का कारण बनती हैं। देखिए कैसे, तो कुछ पॉइंट इसमें दिए हैं बच्चों। पहला है, मानव अपने स्वार्थ के अधीन होकर कभी ईंधन के लिए तो कभी कृषि के लिए वनों का अंधाधुंध काटता है। इससे वन्य वनस्पति तो नष्ट होती ही है, साथ ही वन्य जीवों का प्राकृतिक आवास भी छिन जाता है। इस लाइन का अर्थ आप शायद समझ गए होंगे। देखिए, जब वनों के अंधाधुंध कटाई होती है, वन को काट दिया गया तो इससे रिजल्ट क्या होगा? वनस्पतियां तो उसकी ऑटोमेटिक ख़त्म कर दी हमने, तो इसके साथ क्या होगा, इन वनों में रहने वाले जो जीव हैं उनका भी आवास ख़त्म हो जाता है। तो ये किसके कारण हुआ? मनुष्य के अपने स्वार्थवश अधीन होकर, जो भी हम काम करते हैं अपने अधीन होकर के अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए, तो इससे हम प्राकृतिक और प्राकृतिक वनस्पतियों दोनों का नुकसान करते हैं। दूसरा पॉइंट है इसका कि जब उद्योगों, खासकर रासायनिक उद्योगों का कूड़ा कचरा खुले स्थानों पर फेंका जाता है तब भूमि प्रदूषण होता है। बहुत सारे जो केमिकल होते हैं वह जब भूमि पर फेंकते हैं तो उससे भी भूमि प्रदूषण होता है। नेक्स्ट पॉइंट, वृक्षों के अंधाधुंध काटने से पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचता है, जैसे वर्षा का कम होना। जो बच्चे पेड़ पौधे हैं ये सब क्या करते हैं, वर्षा होने के सहायक हैं। जब पेड़ ही नहीं रहे तो वर्षा क्यों होगी नहीं, तो इससे भी हमारा पर्यावरण प्रभावित होता है। इसके बाद पशुओं के अतिचारण से भी वनस्पति जगत को नुकसान पहुंचता है, क्योंकि इससे प्राकृतिक वनस्पति पनप नहीं पाती और वह धीरे धीरे बंजर हो जाती है। बच्चों, पौधे क्या करते हैं या जो वनस्पतियां हैं, छोटी छोटी घास हैं, इनको पशुओं के अधिक चराई से वे क्या हमारी भूमि का ऊपरी परत बिल्कुल हट जाती है, आवरण विहीन हो जाती है, जो कि बहुत सारे आगे पर्यावरण प्रदूषण को, अपरदन को बहुत सारे रीज़न होते हैं, बहुत लंबी श्रृंखला है इनकी।
तो इससे हमारा पर्यावरण प्रभावित होता है किससे? अति पशुचारण से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में विभिन्न समुदाय ने किस प्रकार वनों और वन्य जीव संरक्षण में योगदान दिया है, विस्तार पूर्वक विवेचना करिए। पहले आप क्वेश्चन को समझिए। विभिन्न समुदायों ने, मैंने इसके पहले बताया था वीडियो में कि चिपको आंदोलन भी एक समुदाय के द्वारा ही चलाया गया। तो इस प्रकार के जो जीव समुदाय हैं उन्होंने वनों और वनस्पति जगत के साथ साथ वन्य जीवों के संरक्षण में कैसे योगदान दिया, इसका, इस पर हमें विस्तार पूर्वक चर्चा करनी है। तो आइए देखते हैं। भारत में वन्य जीव संरक्षण और रक्षण में विभिन्न समुदायों ने इस प्रकार योगदान दिया है। राजस्थान के लोगों ने सरिस्का बाघ रिजर्व क्षेत्र में होने वाले खनन कार्य का विरोध करके सफलता प्राप्त की। दूसरा पॉइंट है, मैंने बता रखा है सारे आपको, हिमालय क्षेत्र में चिपको आंदोलन के द्वारा वृक्षों की अनियंत्रित कटाई को रोकने का प्रयास किया गया। राजस्थान के अलवर जिले में पाँच गांवों ने मिलकर 1200 हेक्टेयर भूमि भैरवदेव डाको सेंचुरी बनाई है, जहां पर कड़े कानून बनाकर शिकार वर्जित कर दिया गया है तथा बाहरी लोगों की घुसपैठ पर रोक लगा दी गई। इसके बाद भारतीय धार्मिक कानून बनाकर वहाँ पर रोक लगा दी गई है। भारतीय धार्मिक मान्यताओं के अनुसार विभिन्न वृक्षों और पौधों को पवित्र मानकर पूजा की जाती है। जैसे पीपल है, वट वृक्ष है, इन सब की पूजा करने का उद्देश्य यही है कि हम अपने पर्यावरण के, उनके पेड़, अपने पर्यावरण के जो पेड़ पौधे हैं उनकी सुरक्षा करें, उनके प्रति आदर भाव रखें, जिससे कि हमारा पर्यावरण संतुलित और स्वच्छ और स्वस्थ रह सके और हमें जीवन दान मिल सके। उसके बाद है बच्चों, नाग को शिव के साथ, मोर को कृष्ण के साथ, लंगूर और बंदर को हनुमान जी के साथ जोड़ा गया है। इसके जोड़ने का कारण क्या है कि प्रकृति ने कहीं ना कहीं अपने साथ वनस्पतियों और पेड़ पौधों, जीव जंतु को अपने साथ में लगा कर रखा, जिससे कि मनुष्यों को संदेश मिल सके कि हम अपने पर्यावरण और उसमें रहने वाले जितने भी प्रकार के वनस्पति और जीव जगत हैं उनके प्रति हम सुरक्षा का भाव रखें, आदर का भाव रखें, उनके बचाव के लिए सभी प्रयास करें, जिससे कि उनका जीवन भी आगे चल सके और हमें भी जीवन मिलता रहे और हमारा पूरा पर्यावरण स्वच्छ संतुलित बना रहे, पर्यावरणीय संतुलन बना रहे, पारिस्थितिक संतुलन बना रहे, इकोसिस्टम हमारा अच्छे से ऊर्जा इसमें कि एनर्जी फ्लो होती रहे और सभी पूरी सृष्टि का जो संतुलन है बड़े आराम से अच्छे से चलता रहे और हमें किसी भी प्रकार की आने वाली पीढ़ी के लिए भी कोई नुकसान ना हो। अगला पॉइंट है बच्चों, भारत के विभिन्न आदिवासी और जनजातीय क्षेत्रों में वनों को देवी देवताओं को समर्पित करके उन्हें पूजा जाता है। राजस्थान में इस तरह के क्षेत्रों को बणी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन है, वन और वन्य जीव वन्य जीव संरक्षण में उपयोगी या सहयोगी रीत रिवाजों पर निबंध लिखना है। ठीक, तो इस पर हमें क्या करना है, पूरी अपनी राय देनी है। तो आंसर है, भारत में वन और वन्य जीव संरक्षण में सहयोगी रीति रिवाज इस प्रकार है। पॉइंट नंबर वन, भारत के जनजातीय लोग प्रकृति की पूजा सदियों से करते आ रहे हैं। उनके इन विश्वासों ने विभिन्न वनों को मूल एवं कौमे रूप में बचाकर रखा हुआ है, जिन्हें पवित्र पेड़ों के झुरमुट या देवी देवताओं के वन भी कहते हैं। वनों के इन भागों में या तो वनों के ऐसे बड़े भागों में ना तो स्थानीय लोग घुसते हैं और ना ही किसी और को छेड़छाड़ करने देते हैं। सेकंड पॉइंट, कुछ समाज कुछ विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं और आदिकाल से उनका संरक्षण करते आ रहे हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियां महुआ और कदम के पेड़ों की पूजा करते हैं। उड़ीसा और बिहार की जनजातियां शादी के समय इमली और आम के पेड़ों की पूजा करते हैं। बच्चों, ये सभी काम पर्यावरण को सुरक्षा और उनके प्रति आदर भाव बनाने के लिए उद्देश्य किए गए हैं, जिससे कि हम उनके साथ अनवरत जुड़े रहें। कई लोग पीपल और वट की पूजा भी करते हैं। भारतीय समाज में अनेकों संस्कृतियां हैं और प्रत्येक संस्कृति में प्रकृति और इसकी कृतियों को संरक्षित करने और करने के अपने पारंपरिक तरीके हैं। भारतीय झरनों, पहाड़ी चोटियों, पेड़ों और पशुओं को पवित्र मानकर उनका संरक्षण करते हैं, जैसे वे मंदिरों या अन्य स्थलों पर बंदरों को खिलाते हैं। राजस्थान के बिश्नोई गांव के आसपास काले हिरन, चिंकारा, नीलगाय और मोरों के झुंड देखे जाते हैं, जो कि इनके समाज के अभिन्न अंग हैं और इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो इस तरह से समुदाय के लोगों ने अपने क्रियाकलापों से, अपने विचारों से पर्यावरण को बहुत सुरक्षित और संरक्षित बनाने का प्रयास किया है। आइए आज हम सभी मिलकर ये संकल्प लें कि हम अपने कार्यों के द्वारा अपने पर्यावरण को सुरक्षित करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे, जिससे कि आने वाली पीढ़ी को हम कुछ दे सकें। आप इतना तो कर ही सकते हैं कि बच्चों, आप अपने बर्थडे पे कुछ ना करें तो एक पौधा गमले में ज़रूर लगाएं। तो हम अगर अपने स्तर से शुरुआत करेंगे तो आने वाला समय बहुत अच्छा होगा और हम कुछ ना कुछ अपने आप को दे सकेंगे, अपने पर्यावरण, अपने समाज को देंगे, तो जिससे हमारा देश भी तरक्की कर सकेगा और हम सब आगे बढ़ सकेंगे। Thank you बच्चों, और अपना ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छे तरीके से अपना ये नोट्स बना करके आंसर रेडी कर लीजिएगा। Thank you, okay, bye.